तो हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और आप सभी लोग अच्छे तरीके से पढ़ाई को कर रहे होंगे। पिछली क्लास में हम लोगों ने हम लोग देख रहे थे मार्केंसिया के बारे में, और मार्केंसिया को हम वहाँ पर डिटेल से नहीं पढ़ पाए थे क्योंकि कुछ है ना रीज़न थे, और डिटेल से क्या मतलब होता है कि लास्ट स्ट्रक्चर हम लोग देख रहे थे उसका नामकरण करने वाला था, और उसी समय ही क्या हमको देखने को मिला, उसी समय हमको देखने को मिला कुछ टेक्निकल इशू आ गया था यहाँ पर, तो जिसकी वजह से क्लास को हमको बंद करनी पड़ी। ठीक है, लेकिन आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग उस पूरे मार्केंसिया के नामकरण को देखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग अपना पी डी एफ देख लेते हैं। भैया कहाँ पर है पी डी एफ? मार्केंसिया, यही पी डी एफ है, बिल्कुल ठीक है। चलिए तो क्या देख रहे थे यहाँ पर, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ थैलस। इसके थैलस का अपन लोग देख रहे थे ट्रांसवर्स सेक्शन। ट्रांसवर्स सेक्शन में हमने क्या देखा, सबसे पहले ऊपर हमने देखा, आपको आपको दिख रहा है एयर स्पोर है। क्या है? एयर स्पोर। ठीक है, ऊपर वाली इस लेयर को हम लोग बोलते हैं अपर एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं? तो हम लोग बोलते हैं अपर एपिडर्मिस। ठीक है, ऊपर वाले स्ट्रक्चर को हम लोगों ने क्या बोला, अपर एपिडर्मिस बोला। ठीक है, ये जो नीचे वाला स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं लोअर एपिडर्मिस। क्या बोलते हैं? लोअर एपिडर्मिस। ठीक है, बताइए लोअर एपिडर्मिस के हम लोग यहां पर देखते हैं फोटोसिंथेसिस फिलामेंट। ये जो हमको हरा कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है इसको बोलते हैं फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस फिलामेंट। ठीक है, और इस फोटोसिंथेसिस फिलामेंट में हमको क्या देखने को मिलता है, इस फोटोसिंथेसिस फिलामेंट में हमको क्लोरोफिल देखने को मिलता है। ठीक है, क्या देखने को मिलता है? क्लोरोफिल। क्या होता है यहाँ पर प्रेजेंट होता है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? बताइए। ये जो आपको वॉल दिखती है इस वॉल को बोलते हैं पार्टीशन वॉल। ठीक है, पार्टीशन वॉल यानी कि ये वॉल क्या करती है, ये वॉल विभाजन करती है, विभाजित करती है, दो भागों में क्या करती है, बांट देती है। ठीक है, नीचे हमको देखने को मिलते हैं स्केल। ये देखिए, ये हैं हमारे स्केल। इसके बाद हमको देखने को मिलता है राइजॉइड्स। ठीक है, एक हमको देखने को मिलता है कौन सा, स्मूथ वॉल राइजॉइड।
स्मूथ वॉल राइजॉइड्स, ठीक है, ये हमको देखने को मिला क्या, स्मूथ वॉल राइजॉइड्स, ठीक है। यहां पर हमें कुछ ऐसी सेल देखने को मिलती हैं इन सेल में, ठीक है, ये देखिए कुछ ऐसी मैंने ब्लैक कलर से दिखाया, कुछ ऐसी सेल होती हैं जो म्यूसिलेज का जो है म्यूसिलेज को कंटेन करती हैं, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं ऑयल ग्लोब्यूल्स। क्या बोलते हैं इनको? इनको बोलते हैं ऑयल ग्लोब्यूल्स, ठीक है। जो ऑयल ग्लोब्यूल्स होते हैं ये म्यूसिलेज कंटेनिंग सेल होती हैं, ठीक है। ऑयल ग्लोब्यूल ग्लोब्यूल क्या होती हैं? Oil globule mucilage mucilage containing cell होती हैं। कौन सी? Oil globule. Oil globule के बाद, ठीक है, ये यहां पर जितना हमको ऊपर वाला ये पार्ट दिख रहा है ना, ये पार्ट हमको है, ये होता है फोटोसिंथेटिक जोन, ठीक है। कौन सा होता है? ये होता है आपका फोटोसिंथेटिक जोन। यहां पर कुछ सेल मिलती हैं जो क्या करती हैं, फूड का स्टोर करती हैं, ठीक है। ये देखो कुछ ऐसी सेल हैं जो क्या कर रही हैं, फूड का स्टोर कर रही हैं, और इन्हीं फूड के स्टोर करने वाली सेल को अपन लोग जानते हैं, इनको बोलते हैं स्टोर सेल। क्या बोलते हैं इनको? बोलते हैं स्टोर सेल, ठीक है। तो हमने देखा यहाँ पे ऑयल ग्लोब्यूल, फिर हमने देखा आपको जो है स्टोर सेल, ठीक है, म्यूसिलेज की कंटेन करने वाला। तो ये है आपका क्या, ट्रांसवर्स सेक्शन किसका, थैलस का, किसका, मार्केंसिया का, transverse section of Marchantia thallus, ठीक है। बताइए क्लियर है यहां तक? मैं साइड हटता हूं, आप लोग इसको देख लीजिए भैया। अब अपन लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि जो है reproduction in Marchantia, reproduction in Marchantia, ठीक है, यानी कि मार्केंसिया में रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है, ठीक है, मार्केंसिया में जो जनन होता है वो किस तरीके से होता है, ठीक है। तो मार्केंसिया में सबसे पहला जनन हम लोग देखेंगे किसको, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को, ठीक है। किसको देखेंगे? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को, ठीक है। तो जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है उसमें जिम्मा फॉर्मेशन होता है, ठीक है, बाई जिम्मा कप फॉर्मेशन, ठीक है। क्या होता है? जिम्मा कप का फॉर्मेशन होता है, जिम्मा कप बनता है, ठीक है।
कि जिम्मा क्या होता है, ये मल्टी सेलुलर बॉडी होती है, मल्टी सेलुलर बॉडी होती है किसकी, मार्केंसिया की। मार्केंसिया की मल्टी सेलुलर बॉडी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं जिम्मा। और जिम्मा कप के द्वारा क्या होता है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। जिम्मा करती क्या है, तो जिम्मा एराइज कहां से इसका जो है निर्माण होता है, gemma arise from gemma initial, gemma initial cell, ठीक है। जिम्मा इनिशियल सेल से क्या होता है, इसका निर्माण होता है, इसका जिम्मा कप का, ठीक है। इसके बाद ये क्या फॉर्म करती है, ये फॉर्म करती है they they are formed they are formed in the receptacles known as known as gemma cup, ठीक है। जिम्मा कप को ये क्या करती है, जिम्मा कप को ये फॉर्म करती है। बड़ा सिंपल सा रिप्रोडक्शन इसमें होता है। एक चीज आप लोग यदि समझ जाएं तो इसमें जो बडिंग प्रोसेस होता है, ठीक है, ये जिम्मा कप हो गया, जो इसमें बडिंग प्रोसेस होता है, क्या होता है, budding process takes place inside gemma cup, ठीक है। बडिंग प्रोसेस कहां पर होता है, बडिंग प्रोसेस जिम्मा कप के इनसाइड होता है, ठीक है, जिम्मा कप के अंदर की तरफ होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें डायोसियस जिम्मा बॉडी बनती है, ठीक है, डायोसियस जिम्मा बॉडी का फॉर्मेशन होता है, ध्यान से देखिएगा। और इसी जो डायोसियस जिम्मा बॉडी यहाँ पे बनती है, ठीक है, इसी डायोसियस जिम्मा बॉडी में जो फॉर्मेशन होता है, किसका किसका फॉर्मेशन होता है, इसी डायोसियस जिम्मा बॉडी में फॉर्मेशन होता है आपका male and female gemmae bodies का, ठीक है, मेल और फीमेल गिम्मा जिम्मा बॉडी इसमें बनता है, ठीक है, उन्हीं का यहाँ पे फॉर्मेशन होता है। बस बताइए क्लियर है, यहाँ पे साइड हटता हूं, आगे चलें। जिम्मा कप कहां पर प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो gemma cup present on dorsal surface, Gemma cup present on dorsal surface, ठीक है, वहीं पर प्रेजेंट होता है। और इससे फॉर्मेशन, जिम्मा कप का फॉर्मेशन कहां पर होता है? वहीं पर। कहां पर आपका? डॉर्सल सरफेस पर ही क्या होता है? जिम्मा कप का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। जिम्मा कप का फॉर्मेशन कहां पर होगा? डॉर्सल सरफेस पर ही होगा, ठीक है। इसके बाद इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो होता है आपका बाई फ्रेगमेंटेशन मेथड के द्वारा, बाई फ्रेगमेंटेशन मेथड के द्वारा इसमें एक रिप्रोडक्शन की क्रिया होती है, ठीक है। तो बाई फ्रेगमेंटेशन मेथड में क्या देखने को मिलता है? बाई फ्रेगमेंटेशन मेथड में हमको देखने को मिलता है कि जो मार्केंसिया होता है, ठीक है, मार्केंसिया का जो ओल्डर पोर्शन होता है, क्या होता है? जो इसका ओल्डर पोर्शन होता है, ठीक है, older portion of thallus detach, ठीक है, डिटैच होता है एंड फॉर्म्ड न्यू थैलस, ठीक है। जो मार्केंसिया का ओल्डर थैलस होता है, पुराना वाला थैलस होता है, वो डिटैच होता है इसकी बॉडी से और एक नया थैलस का निर्माण कर देता है, ठीक है। याद रखिएगा कि जो पुराना थैलस होता है वही डिटैच होता है। चल जाओ भाई, ठीक है, बताइए आगे चलें। अब आगे आता है सेक्सुअल reproduction in Marchantia, ठीक है, क्या आता है? Sexual reproduction in Marchantia. Sexual reproduction को हम देखेंगे कि मार्केंसिया के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसा होता है, ठीक है। बस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मार्केंसिया के अंदर ऊगैमस टाइप का होता है। कैसा होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन? तो वो होता है ऊगैमस टाइप का, ऊगैमस टाइप का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मार्केंसिया के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। यानी कि यहां पर क्या देखने को मिलता है? Male and female gamete Male and female gamete differ in both size and shape, ठीक है, यही होता है ऊगैमस टाइप, यानी कि जो मेल गैमीट होता है वो आपका छोटा होता है और मोटाइल होता है, ठीक है, और जो फीमेल गैमीट होता है वो बड़ा होता है, ठीक है। तो ये है आपका मेल गैमीट और ये क्या है आपका, ये है आपका फीमेल गैमीट, ठीक है। जो मेल गैमीट होता है कैसा होता है, मेल गैमीट यहीं पर लिख देते हैं। मेल गैमीट आपका स्मॉल होता है और दूसरी चीज होता है मेल गैमीट आपका मोटाइल होता है, ठीक है। फीमेल गैमीट कैसा होता है, फीमेल गैमीट आपका लार्ज होता है और ये होता है आपका नॉन मोटाइल, ठीक है। फीमेल गैमीट बड़ा होता है और ये चल नहीं सकता है, ठीक है, लेकिन जो मेल गैमीट होता है ये छोटा होता है और ये आपका मोटाइल होता है, यानी कि ये चल सकता है, ठीक है। जो मेल और फीमेल गैमीट हमको देखने को मिलते हैं, इसको आगे कर देते हैं, ठीक है, यानी कि डॉर्सल सरफेस इनको बियर करता है। कहां पर होते हैं ये ये आपका dorsal surface bear a sex organ along the midrib, ठीक है। ये जो सेक्स ऑर्गन होते हैं, ये मेल गैमीट निकलता है आपका एंथ्रीडियम से, कहां से, एंथ्रीडियम से, और जो फीमेल गैमीट होता है ये बनता है आपका आर्चीगोनियम से, ठीक है। बड़ा सिंपल सिंपल सा है, है ना। सभी में एंथ्रीडियम से ही मेल गैमीट निकलता है और जो फीमेल गैमीट होता है वो आर्चीगोनियम से ही निकलता है, ठीक है। जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है, यहीं पर लिख लो, अच्छा इसको ऐसे, male sex organ, male sex organ is called as antheridium. क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं एनथ्रीडियम। एंड यहां पर female sex organ, female sex organ is called as archegonium.
ठीक है, बताइए यहां तक क्लियर है? आगे चलें। अब क्या चीज होता है, अब ये जो both male and female reproductive structure हैं ये डेवलप करते हैं कहां पर, एक special erect modify lateral branch पर। ठीक है, जो एंथ्रीडिया होता है एंथ्रीडिया डेवलप करता है एंथ्रीडियोपोर पर। अब हम सबसे पहले एंथ्रीडिया को देख लेते हैं, फिर आर्चिगोनिया को देख लेते हैं। ठीक है, अब हम लोग किसको देखेंगे, एंथ्रीडिया को। ठीक है, तो जो आपका एंथ्रीडिया होता है, एंथ्रीडिया डेवलप ऑन एंथ्रीडियोपोर। ठीक है, एंथ्रीडिया कहां पर डेवलप होता है, तो एंथ्रीडिया एंथ्रीडियोपोर पर डेवलप होता है। और आर्चिगोनिया is, जो आर्चिगोनिया से फीमेल गैमीट निकलता है, यानी कि जो आर्चिगोनिया होता है, ठीक है, आर्चिगोनिया डेवलप ऑन आर्चिगोनियोपोर। ठीक है, तो जो आर्चिगोनिया होता है वो कहां से डेवलप होता है, वो आर्चिगोनियोपोर से डेवलप होता है। ठीक है, सबसे पहले हम इसका एक थैलस स्ट्रक्चर बनाते हैं और वहां पर हम देखते हैं। ठीक है, चलिए, सही नहीं बना, ये देखिए। ठीक है, ये हुआ इसका थैलस। के थैलस में यहाँ पर बीच में आपको देखने को मिला क्या, मिड रिब। ठीक है, क्या देखने को मिला यहाँ पे बीच में, बीच में आपको देखने को मिला मिड रिब। इसी मिड रिब के ऊपर क्या हुआ, इसी मिड रिब के ऊपर आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिला। ठीक है, इसी मिड रिब के ऊपर, ठीक है, इसी मिड रिब के ऊपर एक हमको स्ट्रक्चर देखने को मिला जिसको हमने बोला एंथ्रीडियल डिस्क। क्या बोला, इसी को हमने बोला एंथ्रीडियल डिस्क। ठीक है, इसी एंथ्रीडियल डिस्क में क्या होता है समझना, यही एंथ्रीडियल डिस्क डेवलप करता है, ठीक है, मैच्योर होता है, और इसी एंथ्रीडियल डिस्क से आपके दो चीजें बनती हैं। पहला जिसको बोलते हैं एंथ्रीडियल स्टाल्क और दूसरा जिसको बोलते हैं एंथ्रीडियल डिस्क। सॉरी, ये तो आपको मैंने ऊपर दिखा दिया एंथ्रीडियल डिस्क के बारे में, ठीक है। एंथ्रीडियल डिस्क कहाँ पर बना? यहीं पर बना। कहाँ पर? एंथ्रीडियोपोर पर। ये जो स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं एंथ्रीडियोपोर, ठीक है। तो एंथ्रीडियल डिस्क कहाँ पर बना? एंथ्रीडियल डिस्क बना आपका एंथ्रीडियोपोर पर, ठीक है। एंथ्रीडियोपोर का निर्माण कैसे हुआ? वो निर्माण हुआ एंथ्रीडियल इनिशियल सेल से, ठीक है। एंथ्रीडियल इनिशियल सेल से एंथ्रीडियोपोर का निर्माण हुआ और उसी एंथ्रीडियोपोर से डेवलप करके एंथ्रीडियल डिस्क बना, ठीक है। अब ये एंथ्रीडियल डिस्क क्या किया, यही एंथ्रीडियोपोर मैच्योर हुआ और आपका बना दिया एंथ्रीडियल स्टार स्टाल्क। ये क्या बना दिया? एंथ्रीडियल स्टाल्क, और एक डेवलप करके बना दिया आपका एंथ्रीडियल डिस्क, ठीक है। तो जो एंथ्रीडियल डिस्क होती है वो आठ लोब में डिवाइड होती है, ठीक है। Antheridial disc divided divided into eight lobe, ठीक है। ये है आपका एंथ्रीडियल डिस्क का स्ट्रक्चर। एंथ्रीडियल डिस्क से क्या होता है? एंथ्रीडियम बनता है, ठीक है। और आर्चिगोनियम कैसे बनता है इसको देख लीजिए। अब हम लोग देखेंगे आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर, ठीक है। आर्चिगोनियम, आर्चिगोनियम क्या होता है, वैसा ही स्ट्रक्चर फिर बना लीजिए। ये देखिए, यहां पर आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर बना लीजिए, ये देखिए, ठीक है। यहां पर ये जो ऊपर वाली स्ट्रक्चर है इसको अपन लोग बोलते हैं आर्चिगोनियम डिस्क। क्या बोलते हैं?
Archegonium disc. और ये आर्चीगोनियम डिस्क दस से पंद्रह लोब में डिवाइड होती है, ठीक है। ये आर्चीगोनियम डिस्क क्या होती है, दस से पंद्रह लोब में डिवाइड होती है, और ये होता है आपका आर्चीगोनियोपोर, ठीक है। क्या होता है, आर्चीगोनियोपोर, आर्चीगोनियोपोर देखने को मिलता है, ठीक है। यहां तक क्लियर है, बताइए। और इसी आर्चीगोनियम में एक सिंपल सा स्ट्रक्चर है, इसको लिखिए फिर मैं बताता, ठीक है। यहां पे होता क्या है, देखो यहां पर एक सेल होती है, जैसे ये सेल है, इस सेल को हमने बोला, क्या बोला, इस सेल को हमने बोला आर्चीगोनियल इनिशियल सेल। क्या बोला, आर्चीगोनियल इनिशियल सेल। इसी आर्चीगोनियल इनिशियल सेल में क्या होता है, डिवीजन होता है, ठीक है। और डिवीजन के द्वारा इसमें दो सेल का निर्माण होता है, ठीक है। पहली सेल जिसको बोलते हैं एपीबेसल सेल, ठीक है, और दूसरे को बोलते हैं हाइपोबेसल सेल। एपीबेसल सेल और आपका हाइपोबेसल सेल। इसी हाइपोबेसल सेल से स्टाक का निर्माण होता है और इसी एपीबेसल सेल से ये आठ सेल स्टेज तक पहुंच जाता है, आठ सेल कोशिका बनाता है, ठीक है। और इसी एपीबेसल सेल से आपकी चार आउटर सेल का निर्माण होता है, फोर फोर आउटर सेल बनती हैं, और ये आउटर सेल डिवाइड करके आपकी जैकेट सेल का निर्माण कर लेती है, ठीक है। जैकेट जैकेट सेल मतलब समझ रहे हो, ढकने के काम आता है, जो ढक लेता है, ठीक है। और जो ये आठ सेल में आपकी जो चार सेल होती हैं वो इनर होती हैं, फोर इनर सेल। और ये इनर सेल किसका निर्माण करती हैं, ये निर्माण करती हैं आर्चीगोनियम का, ठीक है। तो हमारे पास मिल गया एंथ्रीडियम और हमारे पास मिल गया आर्चीगोनियम, ठीक है। जब एंथ्रीडियम और आर्चीगोनियम आपस में मिलता है, ठीक है, आर्चीगोनियम हो गया और क्या हो गया, और हो गया आपका एंथ्रीडियम। जब आपस में मिला तो क्या हुआ, जाइगोट बना लिया। क्या बन गया, जाइगोट बन गया। अब यही जाइगोट को अपन लोग देखते हैं कि भैया आखिरकार इस जाइगोट में क्या हुआ, ठीक है। बहुत सिंपल है, इसका जाइगोट का ट्रांसवर्स डिवीजन होता है, देख लेते हैं, बहुत सिंपल है, ठीक है। इसको साइड कर वो कर देते हैं, आप लोग इसको बना लीजिए, ठीक है। चलिए, अब देखते हैं इस जाइगोट में क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। यहां पर जो हमको जाइगोट बना है, ठीक है, जाइगोट, इसी जाइगोट में होता है ट्रांसवर्स डिवीजन, ठीक है, कौन सा division? Transverse division, transverse division, ठीक है। इसी जाइगोट में ट्रांसवर्स डिवीजन होता है और यहां से सीधे दो सेल बनती हैं, ठीक है, दो सेल बनती हैं। पहली सेल जिसको बोलते हैं एपीबेसल सेल, ध्यान से देखिएगा, epibasal cell, epibasal cell बनता है और दूसरा बनता है आपका hypobasal cell, hypobasal cell. देखना ये जाइगोट है, डिवाइड कर रहा है, ठीक है। जब एपीबेसल सेल में फिर डिवीजन होता है, क्या होता है? एपीबेसल सेल में डिवीजन होता है और दो सेल फिर एपीबेसल सेल से बनती हैं, ठीक है। कौन कौन सी? पहली सेल होती है जिसका नाम होता है एम्पीथीसियम। क्या होती है? एम्फीथीसियम, ठीक है। एम्पीथीसियम सिंगल लेयर स्ट्रक्चर होता है, सिंगल लेयर की होती है ये, ठीक है। और ये आगे जा करके जैकेट बनाती है, जैकेट सेल, ठीक है, जैकेट ऑफ कैप्सूल, जो कैप्सूल बनता है उसका जैकेट बनाती है कौन सी? एम्पीथीसियम। दूसरी सेल होती है जिसको बोलते हैं एंडोथीसियम, एंडोथीसियम। एंडोथीसियम क्या करती है? एंडोथीसियम आपकी आर्ची स्पोरियम सेल का निर्माण करती है और ये आर्ची स्पोरियम सेल आपका स्पोरोजीनस टिश्यू का निर्माण करता है, ठीक है। किसका निर्माण करता है? स्पोरोजीनस टिश्यू का। और स्पोरोजीनस टिश्यू फिर दो भागों में बंटता है और जब स्पोरोजीनस टिश्यू दो भागों में बंटता है तो एक आपका स्पोर मदर सेल बनाता है, स्पोर मदर सेल बनाता है और दूसरा आपका इलास्टर्स बनाता है। क्या बनाता है? इलास्टर्स। स्पोर मदर सेल क्या करता है? मियोसिस डिवीजन करता है और spore mother cell meiosis division करके स्पोर का निर्माण कर लेता है, यानी कि हैप्लॉइड स्पोर यन का निर्माण कर लेता है। और जो आपका इलास्टर्स होता है, elaster dual thin wall structure होता है। क्या होता है? ये आपका डुअल थिन वॉल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। इलास्टर क्या होता है? डुअल थिन वॉल स्ट्रक्चर होता है और ये आपका हाइग्रोस्कोपिक नेचर का होता है। कैसा होता है? इलास्टर होता है हाइग्रोस्कोपिक नेचर का, ठीक है, इलास्टर कैसा होता है? हाइग्रोस्कोपिक नेचर का होता है। ठीक है, जो हाइपोबेसल सेल होती हैं, ये हाइपोबेसल सेल में डिवीजन होता है। क्या होता है? इन हाइपोबेसल सेल में डिवीजन होता है और यहाँ पर पैरेन्काइमेटस बल्बेसियस स्ट्रक्चर का निर्माण होता है। ठीक है, जो पैरेन्काइमेटस बल्बेसियस स्ट्रक्चर होता है वो कौन सा होता है? वो आपका होता है फूट एंड सीटा। ठीक है, फूट एंड सीटा का निर्माण होता है। इस तरीके से होता है, जाइगोट बनता है आपका किसका? आपके Marchantia का। ठीक है, तो इस तरीके से होता है इसमें डिवीजन। बताइए यहां तक क्लियर है? तो आज आपका Marchantia खत्म हो गया है और नेक्स्ट क्लास में हम लोग बात करेंगे एंथोसिरास की, फिर उसके बाद उसके आगे बात करेंगे रिक्सिया की। तो मुझे उम्मीद है सारे डाउट्स आपके मन में जितने भी थे वो क्लियर हुए होंगे। यदि फिर भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.